हेलो दोस्तों, welcome to Bihar PSC exam. जी हाँ, अब हमारा जो BPSC Exam चैनल था वो अब Bihar PSC हो गया, यानी कि इस बी को मैंने सिर्फ बिहार लिख दिया है और बाकी सब वही है Bihar PSC Exam. तो अब से हमारा चैनल हो गया है Bihar PSC Exam, जिसका सेट मैं modern history का सेट टू आज के वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगा। और ये मैं एकदम से इनिशियल फेज से पढ़ा रहा हूं ताकि नए स्टूडेंट्स हो या फिर पुराने स्टूडेंट्स, सबको बराबर प्रॉपर फ़ायदा पहुंच सके। क्योंकि हमारा एग्ज़ाम जो है सिक्सटी सिक्स BPSC, उसमें अभी कुछ टाइम है, इसलिए हमें इस तरह से पढ़ाई करनी चाहिए एकदम से इनिशियल फेज से हर चीज़ को लेते हुए, एकदम से बेसिक स्ट्रॉन्ग करते हुए हमें ऊपर जाना चाहिए, ताकि जब सिक्सटी सिक्स BPSC आए तो पीटी तो हम लोग पार करें ही करें, उसके बाद जब मेंस आए तो हमें ज़्यादा मतलब दिक्कतों का सामना ना करना पड़े, हमें और थोड़ा सा और पढ़ के और उसका मेंस भी निकाल पाएँ। तो इसलिए ही मैंने ये वीडियो का इस सीरीज़ शुरू किया है modern history का, जो बहुत जल्द ही मैं ख़त्म करूँगा वीडियो ला ला के, ठीक है। पूरा ए टू जेड इसमें मैं कराता चल रहा हूँ, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो चलिए फिर इसका जो सेट टू है इसको हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमने सेट वन जो था इसका modern history का, उसमें हमने पढ़ा था कि यूरोपियंस जो भारत आए थे उनको किन परिस्थितियों में उन्हें भारत आना पड़ा और उससे रिलेटेड क्या-क्या सवाल हो, हो सकते थे, जो उस सारे एमसीक्यू के फॉर्मेट में भी हमने देखा और उससे क्या जान अति एक्स्ट्रा जानकारी, वो सब चीज़ हमने पिछले वीडियो में देखा था यूरोपियंस के आने का आगमन। तो जब, अब जब सारे यूरोपियंस ये सब आ जाते हैं, जो फर्स्ट पुर्त-, पुर्तगाली, फ्रांस, डच, ये सब आ जाते हैं। उसके बाद आपने ये भी देखा कि किस, कौन सा एक युद्ध था जो ये साबित कर दिया कि फ्रांसीसी अब इंडिया में नहीं रहेंगे, अब ये जो अंग्रेज़ हैं वही यहाँ पे शासन करेंगे। तो ये सब कुछ भी आप सबने देखा पिछले वीडियो में। आगे हम देखेंगे कि भारत पे उसने कब्ज़ा, अब क्योंकि अब सब, सब कुछ चला गया, सारे यूरोपियन जो देश थे उन सबको अंग्रेज़ों ने हरा दिया था ऑलरेडी, पूरा उस सबसे तो अब ये छुटकारा इसको मिल चुका था। अब जो थे, अब थे भारत में जो रहने वाले जो बादशाह राजा थे, जो यहाँ के रूलर थे, यहाँ भारत के जो शासक थे, अब, अब है उनसे निपटना था, तभी तो अंग्रेज़ यहाँ पे एकदम से बढ़िया से इस्टेब्लिश हो सकते थे। तो अब अंग्रेज़ों का यहाँ पे चलना शुरू हुआ। भारत के लिए भी बहुत ही वो सिचुएशन रहा।
जब क्या हुआ कि मुग़लों का कंडीशन भी ख़राब होना शुरू हो गया, क्योंकि अब उत्तर मुग़ल काल, उत्तर मुग़ल काल शुरू हो गया था अति अंग्रेज़ों के जाने के, अति ये सत्रह सौ सत्रह सौ सात में जब औरंगज़ेब मर गया था, उसके बाद में उत्तर मुग़ल काल यानी कमज़ोर शासकों का दौर शुरू हो गया था। अब फिर क्या हुआ, अब उनके सामने एक्सटर्नल एक्सटर्नल जो भी यदि चैलेंजेस थे और इंटरनल चैलेंज दोनों मुग़ल के सामने आ रहे थे। मुग़ल अपने देश को सही से संभाल पा नहीं रहे थे, उन वो कमज़ोर पड़ रहे थे, बहुत ज़्यादा कमज़ोर होते जा रहे थे उत्तर मुग़ल काल के जो भी मुग़ल शासक थे वो सब। तो इस चीज़ों पे ही मैंने एमसीक्यू के फॉर्मेट में ये सब कुछ लाया है और बीच-बीच में मैं आपको इसकी कहानी, इसकी स्टोरी मैं बताता चलूँगा। तो चलिए इसको हम शुरू करते हैं। सवाल पहले से, पर्सियन सम्राट नादिर शाह भारत पर कब आक्रमण किया था? तो पर्सियन सम्राट जो था नादिर शाह, ये एक एक्सटर्नल चैलेंज था मुगलों के लिए कि बाहरी से कोई आक्रमण करना शुरू अब कर दिया था। तो ये था 1738 ईस्वी में। कब किया था नादिर शाह ने? ये पर्स, पर्सिया का सम्राट था नादिर शाह। इसने भारत पे अटैक करके इसने यहाँ दिल्ली पे भी अटैक कर लिया था और इसने मुग़ल आर्मी को अति करनाल में हरा दिया था और लाहौर को जीत लिया था। फिर दिल्ली में बहुत लूट मचाई थी नादिर शाह ने। दिल्ली में इसने दिल्ली का जो वो पिकॉक थ्रोन था, एक आ, क्या बोलते हैं कि वो मतलब मोर, मोर का तरह क्राउन, ताज, मोर की तरह क्राउन था, वो इसने चुरा लिया। इसने चुरा लिया क्या मतलब लूट लिया कहिए, ठीक है, लूट लिया। और कहा जाता है कि कोहिनूर जो हीरा था वो भी लूट लिया था नादिर शाह ने। तो ये सब चीज़ ये हुआ था, तो ध्यान रखिएगा। तो इसका ऑप्शन आपको याद होगा 1738। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो सवाल है, किस उत्तर मुगल शासक के काल में नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया था? तो किसके काल में नादिर शाह ने आक्रमण किया था? तो नादिर शाह ने कब आक्रमण किया था ये तो आपको मैंने अभी पिछले वाले सवाल में बताया, कब, तो 1738 में, ठीक है। तो अब हमें ये जानने के लिए कि ये जो उत्तर मुगल कालीन शासक थे इसमें किसके में, तो इसके लिए इनका डेट भी जानना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको हम भी देख लेते हैं थोड़ा सा डिटेल में। पहले मैं यहाँ पे सवाल का आंसर कर देता हूँ। एक्चुअली में ये मोहम्मद शाह के काल में आया था, अति नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया था। उस वक्त यहाँ पे मुग़ल बादशाह कौन थे? मोहम्मद शाह। उत्तर मुग़ल काल का दौर चल रहा था।
तो देखिए मुग़ल काल में जो भी था, यानी औरंगजेब तक, वो था मेडाइवल पीरियड, ठीक है। तो और अब जब हम लोग आ गए हैं उत्तर मुग़ल काल में, इट इट मीन्स कि हम लोग हैं अब modern history में, ठीक है, मॉडर्न मॉडर्न पीरियड में आ गए हैं। तो इसमें शुरू हो जाता है, वो तो आपको याद होगा कि अति मेडाइवल मेडाइवल पीरियड में जो मुग़ल बादशाह थे, मुग़ल शासक जो हुए वो कौन कौन थे, अकबर, औरंगजेब, ये ये सब शाहजहाँ। इससे आप एक ट्रिक से याद भी कर सकते हैं। भाज, जो भाजपा पार्टी है ना, भाजपा लिखने के जगह पर आप लिख सकते हैं भाजसा, यहाँ पर लिख दीजिए B H A J S A हो जाएगा। बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब हो गया। तो इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अब पीरियड आ जाता है modern history का और उत्तर मुगल काल शुरू हो जाता है, कमज़ोर शासकों का दौर, कमज़ोर मुगल शासकों का दौर। तो इसमें बहादुर शाह फर्स्ट जो मुअज़्ज़म औरंगजेब का जो बेटा होता है, 1707 में औरंग सत्रह सौ सत्रह सौ सात में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद उसका जो बेटा मुअज्जम वो बहादुर शाह फर्स्ट के नाम से गद्दी पर बैठता है। 1709 से 1712 तक ये राज करता है। उसके बाद आते हैं जहांदार शाह 1712 से 13 तक और फर्रुखसियर 1713 से 1719। ये वही फर्रुखसियर हैं जो एक फर्रुखसियर का फरमान अंग्रेज़ों को दिया था फ्री ट्रेड करने के लिए बंगाल में, और बंगाल, सूरत, मद्रास सब में दिया गया था। तो वो सब हम बाद में आएगा ज़रूर। रफ़ी उद दर्जात देखिए बहुत कम वक्त के लिए सब बने थे, 28 फरवरी से 4 जून सत्रह सौ उन्नीस के लिए। तो ये सब भी देख देख लीजिए। अगला आप ये भी देख सकते हो यहाँ पे अभी उत्तर मुगल काल का ही शासक को मैं बता रहा हूँ आपको। रफ़ी उद्दौला देखो 6 जून 17 सितंबर 1719 तक। इसको शाहजहाँ दो भी कहा जाते हैं। जो रफ़ी उद्दौला थे ये किसके नाम से गद्दी पर बैठे थे? शाहजहाँ द्वितीय। अगले जो शासक है मोहम्मद शाह, देखिए यही आप, आपको देखना था। मोहम्मद शाह 1719 से 1748 के बीच में रहते हैं और नादिर शाह कब आता है तो 1738 में। तो आपको यहाँ से कंफर्म हो गया कि मोहम्मद शाह के काल में ही नादिर शाह भारत पे आक्रमण करता है। अगला देखिए अहमद शाह हैं जो 1748 से चौवन के बीच में रहे थे और आलमगीर सेकंड जो कि सत्रह सौ चौवन से अंठावन ईस्वी तक शासन किए हैं। ये सब हम मैं उत्तर मुगल काल के शास रूलर का मैं बता रहा हूँ। शाहजहाँ थर्ड जो कि सत्रह सौ अंठावन से उनसठ तक, शाह आलम सेकंड सत्रह सौ उनसठ से अठारह सौ छः तक, अकबर सेकंड अठारह सौ छः से सैंतीस तक और बहादुर शाह सेकंड अठारह सौ सैंतीस से सत्तावन तक। बहादुर शाह सेकंड जो कि बहादुर शाह जफर के नाम से भी जाने जाते हैं, ध्यान रखिएगा।
और एक चीज़ में अब आप पूछोगे कि ये सब लगातार तो आपने बता दिया, इससे क्या ये डायरेक्ट ऐसे पूछेगा? तो जी नहीं, आपको सवाल ऐसे नहीं पूछेगा आपसे, आपसे जैसे सवाल पूछेगा मैं अभी आपसे पूछ लेता हूँ एमसीक्यू के फॉर्मेट में। अगला देखिए, अहमद शाह अब्दाली पर्सिया का सम्राट कब बना था? तो अहमद शाह अब्दाली सत्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में पर्सिया का सम्राट बना। इसके पहले तो नादिर शाह था। नादिर शाह का के बाद जो शासक बना पर्सिया का वो नादिर शाह सत्रह सौ सैंतालीस में उसकी मृत्यु हो जाती है नादिर शाह की, और सत्रह सौ सैंतालीस में ही अहमद शाह अब्दाली पर्सिया का गद्दी संभाल लेता है, ध्यान रखिएगा। अब जैसा कि आपने भी सुना होगा, अगर थोड़ा बहुत भी इतिहास पढ़ा होगा तो कि, कि अहमद शाह अब्दाली ने भारत पे अनेकों बार आक्रमण करा था। तो इसमें किस अवधि में अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर अनेकों बार आक्रमण किया था? तो इसने किया था 1748 से सत्रह सौ सड़सठ तक, 1748 टू 67, ध्यान रखिएगा कौन 67 तक, ये 67 में इसका लास्ट अटैक था इंडिया पे। तो ये अहमद शाह अब्दाली, ये वही अहमद शाह अब्दाली है जो पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठाओं को हराया था। अब पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था वो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, और वो पानीपत ये सब और बक्सर का युद्ध ये सब आने वाले वीडियोस में आपको ज़रूर मिलेंगे पूरे डिटेल में, ठीक है। तो यहाँ पे अभी इतना जानिए। रंगीला बादशाह के नाम से किस उत्तर मुगल बादशाह को जाना जाता था? तो रंगीला बादशाह मोहम्मद शाह को जाना जाता था रंगीला बादशाह के नाम से। उत्तर मुगल काल में किन दो भाइयों को किन में किंग मेकर्स का आ, कहा जाता था? तो ये था अब्दुल्ला खान एवं हुसैन अली। ये सैयद ब्रदर्स थे जो अगर ये ऐसे लोग थे जो जिन्हें किंग मेकर्स कहा जाता था। अब किंग मेकर्स क्यों कहा जाता था? ऑब्वियस सी बात है कि ये राजा बना देते थे, ये जिसको चाहते थे उसे गद्दी पे बैठा देते थे और जिसको चाहते थे उसको हटा देते थे। एक्चुअली क्या था कि जैसे ये गद्दी पे किसी को बैठा दिए, उसके बाद अगर वो इनके खिलाफ जा रहा है, इनकी बातें नहीं समझ मान रहा है, तो उसको मरवा दिया, ठीक है। तो ऐसा ये अब्दुल्ला खान एवं हुसैन खान करते थे और ऐसा इन्होंने मुग़ल काल के वक्त में तो वैसे ही फ़र्रुखसियर फर्रुखसियर को इन्होंने ही, यानी अब्दुल्ला खान और हुसैन अली खान ने ही यदि फर्रुखसियर को बनाया था मुग़ल बादशाह। और फिर जब इनसे काम हो गया और ये लगा कि ये फर्रुखसियर अब हमसे काम अति नहीं हो सकता है, इस, इससे मतलब ये हमारे खिलाफ जा रहा है, तो फर्रुखसियर को मरवा देते हैं और फिर बनवा बनाते हैं रफ़ी दर्जात को। फिर वो भी उनको यदि रोग हो जाता है, कोई बीमारी हो जाता है, कैंसर वैंसर, तो वो मर जाते हैं। फिर रफ़ी उद्दौला, तो ऐसे कर कर के ये बनाते हैं। उसके बाद जब आते हैं मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह को आपको मैंने बताया, तो मोहम्मद शाह ने वो क्या करते हैं कि इन दो अब्दुल्ला खान और हुसैन अली, ये दोनों सैयद ब्रदर्स को ही मरवा देता है ये मोहम्मद मोहम्मद शाह, क्योंकि उन्हें पता चल जाता है कि ये लोग फिर हमारे जैसे बाकी के राजाओं के साथ किया है वैसे ही मेरे साथ भी करेगा, तो इसलिए मरा देता है। तो ठीक है, तो यहाँ पे इसका ऑप्शन आपने समझ लिया, अब्दुल्ला खान एवं हुसैन अली खान। मुग़ल बादशाह आलमगीर सेकंड के काल में कौन सा ऐतिहासिक युद्ध लड़ा गया था? तो आलमगीर सेकंड का काल में कौन से ऐतिहासिक युद्ध लड़ा गया था? तो इसमें आपको देखना होगा। तो इसमें एक्चुअली में लड़ा गया था प्लासी का युद्ध। ये कब प्लासी का युद्ध है तो उसको आपको मालूम होगा, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध लड़ा गया था, ठीक है। और ये आलमगीर सेकंड में ही आता है, ये चीज़ भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे आलमगीर सेकंड सत्रह सौ चौवन से अंठावन तक का इनका शासन है आलमगीर सेकंड का, तो यानी कि सत्रह सौ सत्तावन में वो प्लासी का युद्ध हुआ था। दो ऐतिहासिक युद्ध, तीसरा पानीपत का युद्ध और बक्सर का युद्ध किस उत्तर मुगल काल मुगल उत्तर मुगल बादशाह के शासन काल में लड़ी गई थी? तो ये भी उससे ही सवाल जुड़ा हुआ है। तो किसके काल में ये लड़ी गई थी? तो ये है शाह आलम सेकंड। कौन सा? शाह आलम सेकंड। अभी मैंने जो बताया वो कौन थे? आलमगीर, आलमगीर सेकंड, और ये शाह आलम सेकंड। तो शाह आलम सेकंड के है कि इनका जो यदि इनका काल में पानीपत का युद्ध, यानी पानीपत का युद्ध कब लड़ा गया था? सत्रह सौ इकसठ में तीसरा पानीपत का, और बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में। और ये जो शाह आलम सेकंड हैं, इनका क्या, इनका पीरियड क्या था कि कब तक ये रहे थे? तो ये सत्रह सौ उनसठ से रहे थे कब तक? तो अठारह सौ छः तक, ठीक है। सत्रह सौ उनसठ अठारह सौ छः के बीच में सत्रह सौ इकसठ चौंसठ आ जाता है।
राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किस उत्तरकालीन मुगल बादशाह ने दिया था? तो ये थे अकबर टू। मुगल साम्राज्य के पतन का क्या कारण थे? औरंगजेब का उत्तराधिकारी कमजोर होना, या फिर मुगल बादशाह के प्रति जमींदारों की ईमानदारी का खत्म होना, या फिर अंग्रेजों को व्यापार में साथ देना। तो ये वाला गलत है और फर्स्ट सेकंड सही है, यानी कि होगा ए एवं बी दोनों सही आंसर। सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में किसने लखनऊ में बड़ा इमाम बाड़ा बनाया था? तो ये असफ उद्दौला ने बनाया था। भारत में अंग्रेजों का शासनकाल कब से शुरू हो गया था? कर्नाटक युद्ध 1740 से, या सत-, प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन से, या फिर बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ से, या फिर कहना मुश्किल है क्योंकि इतिहासकारों में इस पर मतभेद है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चौथा, यानी कहना मुश्किल है क्योंकि इतिहासकारों में इस पर मतभेद है। कुछ इतिहासकार कहते हैं कि अंग्रेज़ों का जो शासनकाल भारत में शुरू हो गया था, कर्नाटक युद्ध जो हुआ था 1740 में, जो इसने फ्रांसीसियों को हराया था, उसी वक्त से इसका शुरू हो गया था। इसमें फिर कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं, प्लासी का युद्ध था सत्रह सौ सत्तावन में, जब सिराज उद्दौ बंगाल का नवाब सिराज उद्दौला को हराते हरा देता है अंग्रेज, तब से अंग्रेज़ों का शासनकाल होता है। फिर कुछ लोग, कुछ इतिहासकार बोलते हैं नहीं, बक्सर का युद्ध हुआ सत्रह सौ चौंसठ में, क्योंकि इसमें तीन बादशाह को हराया जाता है। एक तो आलमगीर सेकंड रहते हैं जो कि मुग़ल बादशाह रहते हैं, फिर अवध के नवाब होते हैं, और उसके बाद फिर मीर कासिम, तीन लोगों को हराता है, तो इस पे हो जाता है। तो ये तीनों चीज़ों में मतभेद है, तो इसका आंसर, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, कहना मुश्किल है क्योंकि इतिहासकारों में इस पर मतभेद है। अगला सवाल, अंग्रेज भारत में जीतने में इतने सफल किस कारण हुए? तो भारत को अंग्रेज़ों ने जीत लिया, इसमें इतना सफल कैसे हो गए अंग्रेज, तो इसके कारण क्या हैं, तो ये बताना है। तो अच्छे हथियार, मिलिट्री एवं रणनीति बिल्कुल सही, अनुशासित मिलिट्री एवं निरंतर सैलरी लोग का रहता था वो भी सही, आर्थिक तौर पर अंग्रेज मजबूत थे बिल्कुल सही, ठीक है, उन लोगों का पैसों का बैकअप था, उन लोगों के अच्छे हथियार थे, मिलिट्री और उन लोगों का स्ट्रेटजी बढ़िया था, प्लानिंग रहता था, उनका मिलिट्री बहुत अनुशासित रहता था और, और उन सबको निरंतर सैलरी देते थे, जिससे कि मजबूती बना रहता था, एक विश्वास बना रहता था उनके सैनिकों में, ठीक है, अंग्रेज़ों के सैनिकों में। तो ये तीनों ही सही हैं कारण, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए बी सी, तीनों ही सही कारण हैं।
मुर्शिद कुली खान कब से कब तक बंगाल का दीवान रहा था? तो ये 1700 से 1727 तक बंगाल का दीवान रहा मुर्शिद कुली खान। मुर्शिद कुली खान का बेटा कौन था? तो इसका बेटा था सरफराज खान, जो कि इनकेपेबल बेटा था, ज़्यादा वो योद्धा टाइप का था नहीं वो। तो ये था हमारा सेट टू modern history का, और हम कर रहे हैं प्रिपरेशन 66th BPSC 2020 का। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए लेसन के साथ। टिल देन जय हिंद, और वीडियो को शेयर करना मत भूलना।